अलो फ्रेंट बलकम देख तो माई यूटूब चारल सु फ्रेंट मैं आउए फूर से एक यज नई वीडियो के साथ यह वीडियो बहुत ही ज्दा रॉक्यस्टटड वीडियो के सब्सक्राइब बहुत लोग मुझे से कमेंट्स करते हैं कि मैं प्रीज अपने हेर और यूज करते हैं वह आप इसके ऊपर वीडियो बनाया है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं काफी लंबी समय से मैं एक ही हेर यूज करने वाली हूँ बहुत सारे में यूज किये हैं हेर और मुझे बहुत ही बेकार रिजल्ट मिला और मैं काफी लॉंग टाइम से उसी को यूज कर रही हूं और वही मैं आपको बताने वाले हैं एगहें बसक़्िट करता है नियवत करते हो चंछ कर सबस्क्राइब इसमें एक ढावल आमला और का तो मैं करती हूं निहार सांधी आमला जो नेच्रल वाला है काफी अच्छा हेर ओउयल है काफी लब में समय से मैं इसको यूज कर रही हूँ इसलिए वीडियो आपको सेयर किया थे तो आ है जौन मेरे बेचानि सकते हैं और पी बीडियो बशभनी सब्सक्रपर से लिखरें, काफी विदियो में art नियुक्री मैं करते हैं माँ एयर पक्त कर देख लिए हैं आप चाहि काप आवल ऐन को क्ल休止 में तो प्लीज चैनल को ज़रू सिस्क्राइब करें अगर आप कोई भी हेर ऑल है अगर आपको सूट कर रहा है तो जो भी हमारी स्केल्प होती है उस पर मसाज करती हुए आपको हेर ऑल यूज करना है अपने हेर आप्लाइब करना है एक भी कौना नहीं चूटना चाहिए अगर आप खुद कर सकते हैं तो आप किसी अपने घर में घर काफी अच्छा रहता है जिसे हमारे हेर हेर वो काफी अच्छे से ग्रो करते हैं और आपकी स्कल्प बहुत मजबूत हो जाती है और आपके हेर हैं बहुत मजबूत होने लगते हैं बहुत कम गिरने लगते हैं अगर अगर की हेर काफी पत्ले वह सोढ़ी वाली वात है आप उस पर ध्यान दे सकते हैं अपने हेर की केर करना सबसे जरूरी है अगर आप कुछ दिन केर करते हो अपने हेर पर फिर छोड़ देते हो तो यह आपके लिए बहुत ही नुक्संद रायक होता है फिर आपकी हेर है वह कमजोर होने रखते हैं क्योंकि हमारे जैसे बॉड़ अब मैं अपस्त खता हैं से इसे हैर कने सबस्क्राइब कना सबस्क्राइब करना और हमें बांट कर दो सारे ऑपर और यह आ की सदो यहां सबस्क्राइब वीडियो अप्रोड करबाती हूँ तो आप टेंशन मज़ लिजिए जो भी लोग मुझे कमेंट करते हैं मैं सारे कमेंट पड़ती हूँ और उपर वीडियो बनाएगा अब भी मुझे कुछ लोगों ने hair oil का video बनानी को बोला था तो मैंने इसके उपर share किया है यह मेरा secret oil है जो मैं आपके साथ share कर रही हूँ काफ़ी अच्छा hair oil है अब जरूर ट्राइ करिएगा अगर आप चाहते हैं कि मैं hair sample के उपर भी अपना जो मैं sample use करती हूँ उसके उपर ।